तो सुप्रबाद मेरे सभी मित्रों को और आज की ब्लॉक के सुरवाद भी कर लेता हूं तो हेलो दोस्तों के आल चाल हैं मैं ब्लॉक्र मस्तों रूमीद आप लोग भी जहां होंगे सब्स्तोंगे मेरा नाम मेरा बिंदर भॉगणा और शाकत करतों आपका देव मुहूत यहां पर आ गये हैं और भागी ठंडी ठंडी हवाई भी चल रही है और घौसारा डिपार्टमेंट की बात करें मदुली और बिंदों को फिड़ से अंदर बान दिया है बाकी यहां पर देखे एक छोटा सजो मुस्त भगडी चिड़िया होती है वो यहां पर मस्त करके यहां पर मस्त करके यहां कौपी कुपी निकाल रहे है बागी अनिता तो अपने बगल में सीसे को जरूर रखती है बार बार सकल भी देखने पड़ती है क्योंकि आज से नबरातर इस्टार्ड है कल कि चौड के सारग तुण की टो ऑपर तक जा Rock तक चल कुछ मार्केट थोड़क थोड़काया है उसके बाद हो जाएगाimizi ब्रकत बर्बेचते नाने कि जाए बग है जोने सब्सेंटर क्ल्सक्त मेरिखते हैं उसको ज्मार्वर मै का गाउं यहां से 20-25 किलुमिटर है और उस गाउं का नाम है पनियावा तो आज यह वहां जाएगा फिर स्याम को वापस आएगा यालि कि आज पूरे दिन पर इसको 50 किलुमिटर का सफर करने आने जाना परना मैं समत भागे समत भागा आरां जिभाग और यह है हमारी गाउं और तो जिस गाउं में आज भी सटक नहीं जा रहा है उस गाउं में जो खचर है उनी के द्वारा ही इटों को ले जाये जाता है तो संतु अभी मार्गेट जा रहा है तुव अपना मार्गेट करके आएगा तो मैं यहीं पर खड़ा हूं तब तक क्यों कि भाई मैंने कॉन को यहां पे चोड़े जर बागे सांतु जारा अपनी नाने के घर ठीक है बाई जल्द याना इंद जार करूंद रखाया तीन चार वजे का ठीक है ठीक है बहुत याद आएगा तुकस्वम से जाया रहो चल ठीक है छली रखुम चल़ई जी शंतु अपनी नाने को मिल गाओं के कुछ लोग जरूर आएंगे गाओं वापस कुल मिला के बात है कि पांसा दिन तक तो रोना गाओं में और फिर उसके आद वही सन्नाटा यानि कि मैं फिर से अकेला वागे चली जी घर आगया और बागे इस वाले चरपाएगं दिसस हो रखा है अलो क्या हले अरे वह ओन नंबास हो जाते यहां क्या हो रहा है और रहे इसने तो कोट्सी लगा रहे ही उसको एलो ऐदर वई इसके अलगी टैलेंट है ने चरपाईग उपर कुट्सी रखिए औ वाहे था रहे रहांक रहे हों किताब प्व्थ लचाना इसयथ्य किताब यह सबस्क्राइब नहीं हो और अब मुछा कई उतरे醒ा करने वाली कोई नी गूगल पर सर्च बारूगा मैं ठीक है बागी चलिए दिन के सारे बारा बजरूर मैं थोड़ा ना लेता हूँ अब यह लोग तो लगे यहां यूट्यूब चलाने पहलो मेरा ब्लोग देखो ठीक है अधा इस तेक रहे हैं यहां की बात करें तो भाई साब यहां इ चलो भई अब नहाते हैं पहले तब जाके ब्लोग कंटिनियो करते हैं गाई तो दिन के सारे बारा बजरूर मैं भी एक दम नहां गया हो और बाकी माने जो गेहों सुकाने डाल रहे हैं वो भी करारे हो गये हैं ठीक सामने से देखिए मां भी आ गई है कंडी में घास लेकर आईए आईए बहुगना जी आईए शागत है आपका आज आप टाइम से घर आ गए भाई धन्यवाद धन्यवाद है है धन्यवाद कसम से चलो बढ़िया तो माने मदली और बिंदू के लिए खाना ला दिया है सज बता हूं तो जब मां खेस से आ जाती तो उसके बाद तो पता ने हटो जरा अरे वाई यह बन रखा इनका खाना यहां देखो आलू इन्हों ने छिल के काट रखे है बागिया प्याज भी काट रखा है टमाटर भी धनिया भी सब चीज काटके रखा हूआ है और खाना बनिया है वाँ बागि यहां देखे यह देखो चौर एसी आरिव शैतान क्या नो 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 ठीक ठीक जल्दी बनाव खाना ठीक है माजी आ गया तो देखे जाए वी कितना अच्छा द्री से दिखाए दे रहें यहां पर अनीता है ठीक वहां पर मां भी बैठ रखी है और यहां की बात करें तो यह शर्मीली देवी देखो यह इसने मे आए दे इसके नाम पे दे दे उसके नाम पे देदे बागी चलो जलाज खाना भ्राओ मां को भूग लागए ठीक है आई माहा भोटी नहीं नहीं मिरेको भूगी नहीं लाए वर मरोटी का के गये बन यानि कि मा ने सुभे एक रोटी खाई और उसी को पचारिया भी आ बिसकोट करके खाया माने यह विसाइए तुमने दिली से लाया और मैने मस्त करके खाया क्या हिंदी है वहां कि प्राइब तुम भी कुछ बोलो के कुछ टैलें तुमारे अंदर तुम बताओ कुछ नहीं है काता मैं यह विसाइए और तेरे अंदर कोई टैलेंट हां सकाव चुपाने का नि यह विसाइए तो दिन की एक बज गई है और यहां पर अनीता ने सब के लिए खाना लगा दिया है तो सर पर हमारी माता सिरी चकेंगे हां जी चको जरा खाऊ जरा और आज की ख अब हम खाएंगे भात यह यहां पर सो रखी उठ जा मेरी प्यारी तेरा खाना ठना हो गया नहीं तो भूग से मारेगी चिलारी आजा यमना साबास आजा यहां पर यमना का खाना है यहां पर मेरा है और बाकी मा तो खाने लग गई है मैं नहा के एकदम सो गया था लेकिन तब तक हमारे माकान के उबर ताव लोगों जी की गोशाला है और वहां इतनी खतरनाक आग लगी आज दो हत्या होने से बच गई यानि कि गाई की बच्डी और गाई दोनों मरते मरते बचे बचे वही एक्चुली क्या हुआ कि यहां टायर थे और लकडी थी पराल था जिसको की पसों को देते हैं वो साहरा जल के राक हो गया है और गोशाला की अंदर तक गई पूरी आग और हम सब लोग भाग भाग के आए और देखो क्या हाल हो गए है लगवक पूरे दो घंटे लगे आग को बुजाने में लेकिन तब चंब आग 99 पर समय और सब तभाव हो गया कि यहां पर चपर था चपर बिर तूट गया सावरा और यहां जितनी भी लगडियां थे जितना भी गास था सूखी भी घास पसो कह खिलाने इस को सारा बरवाद धोगे थेके यहां बहुत खथरनाक दिरिस्य था गार लगा लपट जा रही थी और कोशाला के अंदर भी लपट थी चार उतरप आगी आग दी लेकिन भगवान ने यह किया गाय और गाय का बच्छडा मनने से बच गया भई और हम इतने जादा होपलेस हो गए थी कि हमें समझी नहीं आ रहा था क्या करें सारे गाहँवाले आए सबने बाल्टी पानी की लाई दनादर डाल रहे थे और यहां देखो मतलब आग में भैसाब कुछ भी हो सकता है यहां से आग अंदर गई तो पल भर में सब चीज तबाह हो गई है लेकिन गाहों के सबी लोग आए सबी लोग ने मदद की और सब ने जल्दी जल्दी पानी लाया तब जा कि पूरी आग कंट्रोल में आ गई तो भैसाब कुल्मिला के फाइनली वहां सब ने आग कंट्रोल कर लिए है और भाहिवसाब भगवान के ऐसे किरपा रही कि गाय और गाय का बचला नहीं जला गाय का हलका सा मौज जुलस रखा है कोई भी होस्त नहीं रहे थी कि भगवान ने यह क्या कि गाय और गाय का बच्रा बच गया वह दो बेचारी बेजवान पसु थे वह बच गए लेकिन किसमा तैसरे कि घर में सब लोग जहें तो सभी लोग ने जल्द जल्दी पानी लाया और आग एकदम काब हो गई तो मैं देखो किसी से वह बीडियो मां गई थी टेंट में और आग बजाने में बहुत सारी मसकत करनी पड़ी सारा पराल जल्द के राक हो गया जितने भी पसों का खाने का चारा था सब राक हो गया और गाओं की सभी मैलाएं आई काम करने यह अंदर से चाची जी मियार को हटा रहे हैं क्योंकि अंदर पसों को बांद रखा था सब लोग होपलेस हो गए थे मैं भी लगा हूं पानी डालने पर पुल्विला के बाद यह कि हर किसी ने अपना अपना साथ निभाया तब जाकर भाई साब आग पे काबू पाया गया लेकिन यह जो मंजर था ना बड़ा खौपनाक था अभी तो ऐसे लग होगे तो भगवान करे आज थोड़ा बारिस हो नहीं चाहिए क्योंकि वहां जहां जहां थोड़ा बहुत आग अभी वी सो लग रही है वह भी बुच जाएगी वैसे तो हमने लगवाग बुचा दी है लेकिन बहुत सारी लगड़ी ऐसे जो अंदर से अभी उससे दुआ तो अगर आज बारिस लगए तो वहां सारी आग बुच जाएगी और यहां की बात गए तो सेरो मस्त करके सो गया है ठीक है ठीक है ठीक है अवह सब गये अनिता भी गई माजी भी गई यावना भी गई सेरो भी गया तो फाइनल में ना गया और बाकी कपड़े भी चेंज गड़ दे है और भगवान ने सुन लिए है क्योंकि बारिस लगने लग गई है और आज इस बारिस के लिए सब ने दिल से बहुत प्राटना की तो भगवान ने आज लग वक्स सभी की सुन लिये है और मदली और बिंदो को अंदर बांद दिया है और इज़ार अखरोट की पेड़ फिर सहरी पतिया आ गई है और जुलाय अगस्त में इसमें अक्रोट पक जाएंगे तो बाकी चली जी माजी भी आ गई है खेतों से फिर से घास लेके और बाकी अब यमना ने गर्मा गर्म चाए भी ला दी है धन्यवाजी ये बाबा ये कुछ नहीं बोलती है ये अलगी है बागी अन्यता तो लगी है कभी कवार काम करने पे तो आज काफी दिनों बाद हमारे आंगन में घूगूती दिखाए दे रही है जो की काफी खूबसुरत दिखाए दे रही है और जो बारिस के आसार थे हो हलकी फुलकी बुना बांदी हुए उसके बाद पूरी बारिस रुग गई और पूरा जो चौक हो एकदम सूग गया बाकि आस्मा तुकाला हो रहा है लेकिन बारिज मुस्किल लगे है अब